So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC लिमिटेड और SJVN लिमिटेड की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स जो है मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत हम NHPC लिमिटेड के साथ करेंगे। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात करें तो स्टॉक में हमें आज काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले हैं। शेयर में काफ़ी अच्छे मोमेंटम्स हमें नजर आए हैं। 83.95 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है। 1.10 रुपीज़ के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स है 1.27% के बिहाफ पर। अब बढ़त के पीछे काफ़ी अच्छा यहाँ पर पॉइंट सामने आया है। पहला तो मार्केट आज काफ़ी हद तक गैप अप ओपन हुआ, तो उसके साथ ही अगर देखें तो NHPC में एक बड़ी मीटिंग है, ठीक है, एक बड़ी मीटिंग यहाँ पर होने वाली है। और मीटिंग किस चीज़ की है तो वो चीज़ हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो NHPC board mull raising डेप्ट ऑन 27 मार्च 2024। तो रेजिंग डेप्ट यहाँ पर लिखा है और कह सकते हैं कि एक फंड रेजिंग के लिए मीटिंग यहाँ पर होने वाली है। रेजिंग डेप्ट यानी है कहीं ना कहीं से एक पैसा लेंगे यहाँ पर डेवलपमेंट्स के लिए। NHPC said its board will meet on 27th March 2024 to consider raising debt during financial year 2024 and 2025. तो NHPC के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की ओर से ये चीज़ कही गई है कि 27 मार्च 2024 को यहाँ पर हम मीटिंग करेंगे एक फंड रेजिंग के लिए, और ये fund raising year financial year 2024 और 2025 के अंदर होने वाली है। तो एक अच्छी चीज़ है। मीटिंग of board of directors of the company is scheduled on be held on Wednesday 27 March 2024। Inter alia consider the proposal of raising of debt during financial year, जैसे मैंने अभी बताया। और वही अगर देखें तो यहाँ पर यहाँ पे रिलीज़ की गई है न्यूज़ कल के दिन ही, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और गवर्नमेंट अपना 70.95% स्टेक कंपनी में होल्ड रखता है और ये काफ़ी बड़े लेवल पे अगर देखा जाए तो फंड रेज हो सकता है। यानी 27 तारीख के दिन यहाँ पर NHPC में काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट आने वाला है, ठीक है। तो अभी 5 दिन में भी अगर देखें तो काफ़ी हद तक फ्लक्चुएशंस है, बट जो इम्पोर्टेंट लेवल्स हमारे थे 85 के अराउंड तक के, उन लेवल्स तक स्टॉक ने आज जाने की पूरी कोशिश की है और हम यहाँ से पॉजिटिव है कि स्टॉक में आने वाले टाइम में और भी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। एक महीने में गिरावट है बट धीरे धीरे एक रिकवरी होगी और छः महीने में लेवल्स काफ़ी अच्छे हमें देखने को मिलते हैं पाँच फरवरी के बाद थोड़े बहुत, और यहाँ से हम वेट कर रहे हैं एक ब्रेकआउट का।
ठीक है, और वही हम बात कर लेते हैं वॉल्यूम की कि स्टॉक में वॉल्यूम किस तरीके से काम यहाँ पर कर रहा है। सो, वॉल्यूम की अगर हम बात कर लें तो आठ करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें आज देखने को मिला और सत्रह करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें कल देखने को मिला था। ओवरऑल वॉल्यूम की अगर बात कर ले तो कल के मुकाबले वॉल्यूम आज कम देखने को मिला है, बट आगे हमें उम्मीद है कि वॉल्यूम काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है। ठीक है, अब बात कर ले कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की भी, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर बात की जाए तो 83 परसेंट लोग हैं स्टॉक में जो बाय करने के लिए यहाँ पर कहते हैं और 17 परसेंट लोग हैं जो स्टॉक में सेल करने के लिए कहते हैं। ओवरऑल जो नंबर्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, नंबर्स काफ़ी पॉजिटिव है और इन नंबर्स का काफ़ी हद तक पॉजिटिव इफेक्ट स्टॉक स्टॉक के ऊपर कल भी पड़ सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस रखना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं NHPC में लेवल्स किस तरीके से काम कर रहे हैं और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। लेवल्स की अगर हम बात कर ले तो NHPC में बिल्कुल आज अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे है, बट जो लेवल हमने कल डिस्कस किया था उसके हिसाब से तो अच्छा ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है और जो रेंज के हमने डिस्कस और जो रेंज के बारे में हमने डिस्कशन किया था उसी रेंज के अराउंड क्लोजिंग भी यहाँ पर मिली है। पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो स्टॉक में ऊपर का जो लेवल हमने कल डिस्कस किया था और हमने ये चीज़ क्लियर की थी कि एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न ये शेयर जो है बनाने की कोशिश कर रहा है और इस सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट अगर हमें मिलता है तो स्टॉक में एक अच्छी रैली आएगी। एग्जैक्टली आप यहाँ पर देख भी सकते हो स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न रहा, ऊपर से अगर आप देखोगे स्टॉक में रेजिस्टेंस है, डाउन साइड की ओर से स्टॉक में सपोर्ट है। यहाँ से शेयर में गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही और अगेन यहाँ से भी ये शेयर गिरा है। ठीक है, साथ ही डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे काफ़ी अच्छे सपोर्ट भी हमें देखने को मिल जाते हैं और इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते इसी एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न कल बना था और मैंने एक चीज़ कही थी कि यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिल गया है, यहाँ से स्टॉक में कल एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। एग्जैक्टली तेज़ी हमें देखने को मिली, स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर दिए और अभी अगर हम देखें तो इस पॉइंट पे ये शेयर सस्टेन कर रहा है। अभी अगर देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं सस्टेन कर रहा है और यहाँ से एक अप मूव हमें देखने को मिल सकता है कल के दिन। तो हम एक्सपेक्टेड है कि यहाँ से एक अच्छी रैली कंटिन्यू हो, यहाँ से एक अच्छे मोमेंटम्स यहाँ पर हमें देखने को मिला, तो इस चीज़ को लेकर हम यहाँ पर पॉजिटिव रहेंगे। ठीक है, और वही बात करें अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है। बिल्कुल यहाँ से स्टॉक में पहले हमने फॉल देखे, अभी ये शेयर बढ़ने की कोशिश कर सकता है, एक ग्रोथ हमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही इस रेंज की अगर बात करें तो इस रेंज का, इसी रेंज के अराउंड अगर आप देखो तो इस ट्रेड लाइन को यहाँ से गिरावट रही, यहाँ से गिरावट रही और अभी कहीं ना कहीं इसी लेवल के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ, इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो यहाँ से सारे लेवल जो है स्टॉक ईजी तरीके से ब्रेक कर सकता है और यहाँ से जो रैली है काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल सकती है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हो।
NHPC को लेकर काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हम डिस्कस कर चुके हैं और काफ़ी अच्छे लेवल्स यहाँ पर बन रहे हैं और जिस लेवल के अराउंड अभी ये ट्रेड कर रहा है वो लेवल भी एक आईएमपी लेवल है जहाँ से रेजिस्टेंस फेस किया था। तो अभी बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा उसका नाम है S J V N limited. S J V N limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक एक सौ बीस रुपये पचपन पैसे के लेवल पे क्लोजिंग देता हुआ हमें नजर आया। दो रुपये सत्तर पैसे, दो रुपये अस्सी पैसे के अराउंड तक अगर आप देखोगे स्टॉक में अच्छे रिटर्न्स रहे। 2.38% के बिहाफ पर शेयर अगर आप देखोगे तो एक बढ़त देखने को हमें मिली है। लास्ट फाइव डेज में स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे हैं, बट काफ़ी टाइम बाद स्टॉक में अच्छी ग्रोथ रही क्योंकि स्टॉक में हम पहले काफ़ी हद तक गिरावट फेस कर रहे थे। यहाँ पे अगर देखें इसके सीएमडी की ओर से काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है और न्यूज़ की अगर हम बात कर लें तो एक बार हम चेकआउट कर लेंगे क्या न्यूज़ यहाँ पर आ रही है। SJVN aims to add four thousand crore in revenue over next two financial years. तो यहाँ पर SJVN की ओर से कहा गया है, सीएमडी का कहना है कि आने वाले दो सालों के अंदर अंदर, टू फाइनेंशियल ईयर के अंदर अंदर यहाँ पर चार हज़ार करोड़ का एम है इनका रेवेन्यू जनरेट करने का। और वही अगर देखा जाए तो क्या पूरी चीज़ें यहाँ पर अगर देखें, the Arun three project which SJVN constructing in Nepal will be commissioned in February 2025। तो यहाँ पर तीन प्रोजेक्ट हैं जो यहाँ पर कमिश्नरेट हो जाएंगे 2025 के अराउंड, तो ये सीएमडी की ओर से कहा गया है। और इनका ये कहना है कि यहाँ पर अगर देखें the company aims to add लगभग ये सत्ताईस हज़ार सत्ताईस सौ करोड़ के अराउंड तक का रेवेन्यू जो है ऐड कर लेंगे 2025 तक। अभी अगर देखें जो यहाँ पर अनादर हज़ार करोड़ जो है एक हज़ार से पंद्रह सौ करोड़ के अराउंड तक का ये आने वाले 2026 के अराउंड राउंड कर सकते हैं। तो इनका ये एम है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो SJVN में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर इनका विज़न है, काफ़ी हद तक बड़ा विज़न रख के चल रहे हैं और इसका काफ़ी हद तक पॉजिटिव इफेक्ट भी स्टॉक के ऊपर रहेगा। और आज भी अगर देखा जाए तो एक पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक पे हमें देखने को मिले और आगे भी उम्मीद है कि अच्छे रिटर्न्स हमें स्टॉक में देखने को मिलेंगे। यहाँ पर अगर हम बात कर ले SJVN में तो आज वॉल्यूम अगर देखें तीन करोड़ के अराउंड तक का रहा है, कल बारह करोड़ के अराउंड तक का रहा था। 200 मेगावाट के GUVNL की ओर से प्रोजेक्ट इसे मिले। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखोगे हंड्रेड परसेंट बाइंग किया तो ओवरऑल काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ें भी हमें स्टॉक में देखने को यहाँ पर मिल जाती हैं। लेवल्स की अगर बात करें तो SJVN में लेवल्स किस तरीके के हैं और किन पॉइंट्स के ऊपर भी हमें ध्यान देना चाहिए। तो शेयर में अगर देखें मॉर्निंग में तो अच्छे रिटर्न मिले, सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न का काफ़ी अच्छा अच्छा अच्छी चीज़ें हमें देखने को मिली। एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न था यहाँ पर, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर ऊपर से साइडवेज थोड़ा सस्टेन करता हुआ नजर आया। उम्मीद है कि यहाँ से भी एक अच्छा रिवर्सल स्टॉक में हमें देखने को मिल जाएगा। तो देखेंगे कल स्टॉक में क्या चीज़ें हमें देखने को और मिलती है।
तो आगे के लिए हम पॉजिटिव है, थोड़ा ये गैप फिल कर सकता है, फिर उसके बाद बढ़ेगा। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.